हेलो वेरी गुड बॉरिंग नाव टुडेश्ट टॉपिक तो सबसे पहले हेडिंग लगा लिजे क्यूब रूट अफ पर्फेक्ट नंबर विदिन टू सेकंड इस वीडियो को पूरा देखेगा और मैं गेरेंटेट बोलता हूं कि आप यहां से सीखेंगे जरूर इस वीडियो को पूरा देखेगा और मैं आपको किसे भी नंबर का क्यूब रूट निकाला सिखाऊंगा जो की पर्फेक्ट नंबर होंगे विदिन टू और त्री सेकंड जो हमारे एक्जाम पॉइंट ऑफ यू से इंपॉर्टन है मैं फिर बोल रहा हूं जो एक्जाम बोलते हैं कि सर चलो आज मैनत करनी है बट आज ने कल से शुरुवात करेंगे और फिर जब कल आता है तो हम बोलते हैं चलो थोड़ी बहुत किया बट अगली बार धंक से करेंगे और अभी तो बतला आप समझे जो आप प्रपेशन कर रहे हो यंग्स्टर हैं बहुत लोग तो वो लोग को लगते हैं सर अभी तो अटेम्ट बहुत जाद है एक बार पिपर दिया सर कुई नहीं अगली बार निकालेंगे तो ये चीज़ नहीं करना है यू हाफ टू चैलेंजिस हैं एक्सेप्ट और मेहनत करो सर एक बार बट सौ परसंट ऐसा नहीं है कि एक बार कि बट मेहनत से तो करो आप अपने आप दिल से हाथ रखे बोलो कि आप मेहनत करते हो तो कितनी करते हो 15 minutes 20 minutes नहीं आपको अपना आपको टागेट देना है कि सर खाऊंगा या सोंगा तब पहले आज का जो टागेट है पूरे वीक का जो गोल है मुझे अपना टाइम टेबल ब बात करते हैं कि आपको क्यूब याद है अगर मैं आप से बोलू what is a cube of 1 तो आप सब को बता है सर 1 का cube का मतलब होता है जब 1 को 3 times multiply करूँगा बना गया अगर मैं बोलू what is a cube of 2 तो आप सब जानते है कितना होगा 8 2 to 4 4 to 8 3 का cube कितना होता है ऐसी 27 4 का कितना होता है 64 जो आपक क्यूब भी mostly 80 बसे लोग को याद रहता है वो होता है आपका 5 का cube होता है 125 बट जैसे वह 5 के बाद आता हो न 6 का what is a cube of 6 तो वहाँ पे हलके-हलके speed डाउन होने शुरू होती है तो आपको इस lecture के बाद यह मतलब गंथस्त याद होने चाहिए कि सर अच्छा इसका तो यह होत होता है 512, 8 का cube होता है 512, 9 का cube होता है 729, 9 का cube होता है 729, पहले तो 9 तक की cube याद कर लेज़े, ठीक है 9 तक की cube याद कर लो वीडियो को पॉस्त करोओ अपने मन में बोलो और 2-3 बार लिखो, अगर आपको याद है तो पहले हमारा target 15 तक की cube याद होनी चीए, आगे देख 1, 7, 2, 8 13 का अगर मैं क्यूब की बात करता हूँ तो 13 का होता है 2, 1, 9, 7 यह साही जो स्क्रीन पर लिखा हुआ है इसको प्लीज याद करना है 14 का क्यूब अगर आप देखेंगे होता है 2, 7, 4, 4 और 15 का क्यूब अगर आप देखेंगे तो 3, 3, 7, 5 यह आपको गंथस्ट मतलब अगर कोई रात को भी उठाके बोले 12 का क्यूब तो एकदम निकलना चाहिए 1, 7, 2, 8 अगर कोई बोले से 7 का क्यूब तो आपसे निकलना चाहिए 3, 4, 3 और अगर यह नहीं निकलेगा तो यह पूरा मतलब जो आपका जो स्पीड है ना वो चीज़े आपको आगे चलके दिख कर देंगे Because now what we are doing from basic art sitters हम हलके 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 अपना level को increase करेंगे हलके हलके on the baby step we will move forward So without wasting time आगे चलने सबस्वाल तो आप यह cube लिख लिख लिजे बड़ी interesting आज का भ्रमास्त सखाऊंगा मैं आपको वो क्या है जरा देखिए अब इन numbers को बड़े ध्यान से देखेगा बड़े ध्यान से देखेंगे आप एक चीज़ पाएंगे जहाँ पे one है वहाँ पे आखनी number कितना आ रहे देख रहे हैं आपको जहाँ पे one है वहाँ पे आखनी number कितना आ रहे आप सबको देख रहा होगा अच्छा आप अपने मन में बता है और कुछ pattern देख रहे है और कुछ same तो आप बोलेंगे sir जहाँ पे four है वहाँ पे आखनी में कितना आ रहे देखे जरा जहाँ पे five है वहाँ पे आखनी में कितना आ रहे जहाँ पे six है वहाँ पे आखनी में कितना आ रहे और जहाँ पे आपके पास क्या है नाइन वहाँ पे आखनी में कितना आ रहे नाइन तो यह सारे numbers का आखनी डिजिट क्या रहे सेम हो रहा है अच्छा एक चीज़ और देखेंगे अगर आप बड़े ध्यान से देखेंगे अगर आप देखेंगे तो आपको दिख रहा होगा जहां पे दो है वहां पे आकरी डिजिट क्या है एट दो का आठ, आठ का दो, तीन का साथ, साथ का तीन, एक बार फिर से, दो का आठ, आठ का दो, तीन का साथ, साथ का तीन, बोल दिया, बाकी नंबर सारे आपको ऐसी ध्यान रखना है, देखो ये ब्रहमास है, विदिन टू सेकंड ना आया, तो आप देखना ऐसा हो इनी सकता, और जितने भी exam दोगे, they will be a perfect number, ऐसे निये कि हम यहाँ तक कर लें, और बेफालतों पहुना time waste करें, हमारा goal oriented होना चाहिए, कि बही exam देर, आप last 10 years के paper लगा लो, पहले simplification है, सारा part मुझे से आप समखलो, vedic maths ही होते है, square ही होते है, 130 तक के square, मैंने without using pen, पढ़ाने को में 200, 300 सब पढ़ा दोंगा, but exam point of view से, is that clear, तो यह बात ध्यान से सुनेगा मेरी, आगे चलते है, सारे के सारे एक तो पहला क्या है आपको, यह cubes याद करने, किसी भी हालत में, मैंने आपको याद कर रहा है, वीडियो को पॉस्ट कर रहे है, आप ना बोलो, लिखो, दूसरा rule क्या है, यह सारे के सारे numbers में pattern बन रहा है, क्या pattern बन रहा है, अपने मन में बोलो, दो का आठ, आठ का दो, तीन का साथ, साथ का तीन, बाकी number क्या रहने वाले है, हमारे सारे के सारे, same रहेंगे, is that clear, now अब इसका use क्या है, इसका use क्या है, बड़ा interesting use है, केवल 2 second में answer रहेगा, एक question में समझाओंगा, बाकी आप लोग करोगे, देखो ऐसे में, फड़ावट देखते हैं, question में 1 क्या लिखावा है, question में 1 लिखावा है, find the cube root, find the cube root, एक ची ध्यान रखेंगे, एक एक ची जाओ, cube root में आप देखेंगे, जो हमारा cube root होता है, उसमें root में उपर लिखाव cube root of 27, तो answer क्योंगा, 3, मतलब 27 का cube root का मतलब है, यह किस number को मैं 3 बर multiply करूँगा, तो 27 आएगा, तो आप जानते हैं, अगर आप 3 को 3 बर multiply करेंगे, तो 27 आएगा, तो वो root 27 हो आता है, वो हो जाता है, cube root, तो पहला question देखते हैं, यहाँ पे लिखावा है, find the cube root of a number 12167, ठी मेरे साथ सीख लो, अगले question ऐसे से करेंगे, चुटके हो मैं, ठीक है बई, सबसे पहला rule है, पूरा कुछ भी number है, 2 digit का, 4 digit का, 5 digit का, 8 digit का, कुछ भी फरक नहीं बढ़ता, सबसे बहले हमें उस number की आखरी digit को देख रहा है, क्या करना है, उस number की आखरी digit को देखना है, यहा से बहले, 1, 2, 1, 6, 7 में, last digit 7 है, तो 7 को जैसी देखा, तो क्या लिखोगे, 3, तो अपनी copy में फड़ा फड़ लिख लीजे, sir, last में तो 3 आएगा, is it clear, अब सबसे हम लोग क्या सीख रहे है, cube root, क्या सीख रहे है, cube root, 3, cube, इसका मतलब हमेशा last की 3 digits को हटा दो, remove, मतलब हलक सा कट लगा दो, last की 3 digits, चाहिए फिर वो remaining, जो number है, वो बज़े, या 3 digits बज़े, हमेशा last की 3 digits को remove कर दीजे, जैसे, 1, 2, 1, 6, 7 में, मैंने 1, 6, 7 को क्या कर दिया, remove, so remaining part कितना बचा, 12 बचा, अब जड़ा मन में बोलना है, मन में, है ना, मन में, sir, 1 का cube होता है, 1, तो अभ अभी ये जो 8 है, ये 12 से छोटा है, आगे चले, 3 का cube होता है, 27, sir, ये 27, इस remaining 12 से क्यों हो गया, जादा, इसका मतलब 27 किसका cube था, 3 का, अगर 3 का cube जादा हो गया, so 3 से पहले number क्या आता है, जड़ा बताए, 3 से पहले क्या आता है, 2, तो वहाँ पे लिखना है 2, मतलब, जह पे वो number, उस number का cube जादा हो जाए, उस number से पहले वाला number आपको लिखना है, इसका मतलब, एक बार फिर से लेकी, जैसे last की 3 डिजिट हटाने के बाद 12 बचा था, so मन में आपको ऐसी करना है, जैसे मैं करौँ मन में, ठीक है, लिखना नहीं है, कुछ नहीं करना, मन में करना सर, 2 का cube 8, अभी छोटा है, 8 जो है, वो 12 से छोटा है न, 3 का cube 27, सर, 3 का cube तो जादा हो गया न, और अगर 3 का cube जादा हुआ, तो 3 से पहले number क्या आता है, 3 मतलब, जहां जादा होगा, उससे एक number पहले, so 3 से पहले क्या आता है, 2, so answer will be 23, सिर्फ 2 सेकंड लगेंगे, पहले एक बाद चीज़ों को बहुत ध्यान से समझ लीजे, अगर एक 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 जामपल नहीं आया, थोड़ा patience रखिए, दूसरा एक जामपल आएगा, दूसरा नहीं आया, तीसरा आएगा, बट पहले थोड़ा patience रख लो, अब एक सेकंड एक और देखते है, question number 2, देखी क्या लिखा हुआ है, पहले वीडियो को पॉस्ट करना, अपना आप ट्राय करना, फिर मेरे साथ करना, question number 2 लिखा हुआ है, find the cube root of 4, 6, 6, 5, 6, ठीक है, अब 2 सेकंड लगना चाहिए, पहले वीडियो को पॉस्ट करो, नहीं आया, तो मेरे साथ देखना, देखो, सबसे पहले रू लिजे, 6 लिख लिजे, अब क्या काता सर ने, क्योंकि cube root है, तो आखरी की कितनी हटा नहीं है, 3, जैसी last की 3 digit हटा दी, so remaining part कितना बचा, 46 बचा, अब कुछ लिखना नहीं, दिमाग में करना है, अब आप बोलो कि सर 46 है, सर 3 का cube होता है, 27, so 3 का cube तो छोटा है, अबी, आग जाता हो गया, तो जहाँ 4 का cube जाता हुआ, तो 4 से पहले क्या आता है, 3, so answer will be 36, मेरी बात समझा रही है, नहीं समझा जाई, tension नहीं, अगला करेंगे न, एक और देखो, लिखा हुआ है, 97, 3, 3, 6, पहला अपनाब करना, नहीं होगा तो मैं करूँगा, अब देखो, सब से लिखा हुआ है, 6, तो क्या लिखेंगे, 6 का तो 6 लिखेंगे, अब लास्ट के 3 digits जैसे हटाया, तो बचा कितना, 97 बचा, अब 97 के अगर बात करते हैं, तो मन में, sir, 4 का cube 64 छोटा है, 5 का कितना होता है, 5 का तो sir, 125 होता है, इसका मतलब, sir, 5 का cube तो जादा हो गया, अगर 5 का 50047, चले देखते हैं, सबसे बहले देखेंगे, आखरी डिजिट, आखरी डिजिट में क्या लिखा हो है, 7, तो 7 का क्या ता sir, 7 का 3, 2 का 8, 8 का 2, 3 का 7, 7 का 3, इसका मतलब, अगर 7 है, तो क्या लिखेंगे, 3 लिखेंगे, अब लास्ट की 3 डिजिट को रिमूव करेंगे, तो रिमेनिंग पार्ट क्या बचा, 250 बचा, अब मन में, sir, 5 का क्यूब तो 125 छोटा हो गया, 6 का क्यूब कितना होता है, 216, sir, 6 का क्यूब भी छोटा हो गया, sir, आगे जलते है, 7 का क्यूब तो जादा हो जाएगा sir, because 7 का क्यूब होता है, 343, so 7 का क्यूब अगर जादा हो गया तो seven से पहले क्या आता है six so answer will be six to three है ना interesting और मतला within seconds में आप लोग answer दे पाएंगे बस आपको focus करना है जो आप काम करे रहो ना उस पे focus तो करो एक बार मेहनत तो करो देखो सबको अच्छा लगता है life में कुछ करना बर मेहनत मेहनत तो आप यूगो करनी पड़ेगी you have to trust me ठीक है मैं आपको सारी चीज़ समझाऊंगा बिल्कुल एक zero level से लेके बिल्कुल advance तक के question बिल्कुल advance तक के लिए ये मेरे लिए एकदम scratch level है मैं हलके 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 हम बहुत बहुत अच्छे level पर जाएंगे questions में ठीक है आगे चलते हैं एक question fifth वाला question देखते हैं लिखावा है और सब्सक्राइब करेंगे तो जबसे पहले लिए लास्ट रीचेश को रिमूफ करेंगे से रिमेनिक पाट बचा शिक्स फिफ्टी एट गड़ा आप देखेंगे सो देखेंगे सेवन क्यूब 313 चोटा होगे एट क्यूब ना एट कर चोटा हो गया सुना पर जाना सब्सक्राइब करेंगे से रिमूफ करोगे तो रिमेनिक पार्ट बचाओ 1295 हमेशे ला स्के-3 करनी या 1295 अब आपको 10 के आगी जाना पड़ेगा मेरी बात समझे रहुत क्यों कि 10 कर चूब क www.vanam-6887 Reserve 10 9 109 एक्जाम पॉइंट आपको डिरेक्ट तो नहीं मिलेगा वर्ट इस वे में आएगा आपके स्क्रीन पर होगा 252 ठीक है तो आप जानते हैं यह हमारे पास क्यूब रूट किसका आता है दो का 8 लास्ट के 3 डिजर हटाएंगे तो 8 का क्यूब जाता हो जाएगा इसका मतलब कितना हुआ 78 तो 78 प्लस X इकुल्स तो 80 एक्स की अगरा वैल्यू दिखूगी कितनी आ गई 2 तो पैन नहीं उठाना पड़ेगा मेरी बास समझा रही है न एक्जाम में कुछ इस टाइप का आएगा बट आपको हलकी हलकी चीजों को सीखना पड़ेगा भरोसा रखना पड़ेगा मेरे पर ट्रस्ट वी ठीक है और अगला जो पहला कोशन मैंने आपको स्कीन पर दिखाया था जो मैंने आप से बोला था कि अगर आप एक मेंट लगाने इस वीडियो के बाद आप इस आंसर को विदिन विदिन थी तो फोर सेकिंड दे पाएंगे ज़र एक बढ़ ट्राय करता है नहीं बना तो मैं करूंगा सबसे बहले आप मुझे बताइए यह किस का क्यूब होता है सो आंसर कितना होगा 99 प्लस एक्स इकुल्स टू 112 इकुल्स देन एक्स विल बी 13 सो सही आंसर यहाँ पर 13 आना चीए देखिए जहां तक की क्यूब याद होंगे आपको वहां तक निक मैं मैं क्या रहा हूं मन में टेबल फड़ते रहा हो जो देखते रहा हो फोकस करते हो मोबाइल के यूज़ना करो बट मन में चलना चाहिए और जैसर नैंट्वीटर सब्सक्राइब करते हैं अच्छा वीडियो मैंने देखा था तो सरन ने स्कोर याद करवाय ता क्या तो जैसे मैं कर रहा हूँ ना वैसे आप लोग भी करेंगे तो speed बढ़ानी है पहले तो मैं request करता हूँ topics भी start करेंगे बड़ पहली चीज तो base है ना जब तक calculation डवलप नहीं करोगे तब तक कैसे काम चलेगा चले आज की लाज के लिए इतना ही धन्यवाद thanks a lot जए हुआ